स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं FNO Junction. और इस शो में हम आपको बताएंगे कि वायदा बाजार में किस तरह की हलचल है और कुछ ट्रेडिंग के मौके भी आपको बताएंगे कि FNO बाजार से ट्रेड के मौके कहां पर दिखाई दे रहे हैं। इस पर आगे एक एक करके चर्चा करेंगे। शो की शुरुआत करने से पहले एक बार नजर डाल लेते हैं बाजार पर और 22,600 के नीचे भी अब मार्केट फिसल चुका है। दिन के निचले स्तर पर कारोबार कर रहा है निफ्टी और bank nifty में देखें तो वहां से भी ऊपरी स्तरों से थोड़ा दबाव आया है। हालांकि अभी भी bank निफ्टी में स्ट्रेंथ अच्छी दिखाई दे रही है और 128 अंक ऊपर bank निफ्टी कारोबार कर रहा है, लेकिन यहाँ पर भी अड़तालीस हजार नौ सौ के पार निकल चुका था, लेकिन अब वहां से भी करीब करीब तीन सौ अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है bank निफ्टी में। एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी अगर देखेंगे तो ज़्यादातर स्टॉक्स आज लाल निशान में कारोबार कर रहे हैं और ब्रॉडर मार्केट में भी हम देख रहे हैं कि नेगेटिविटी है। अगर निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स की बात करेंगे तो केवल पांच स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं और इसमें भी ज़्यादातर बैंकिंग स्टॉक्स से ही कंट्रीब्यूशन आ रहा है। ICICI bank ऊपर है, Bharti Airtel, Kotak Mahindra bank, HDFC bank, SBI, Axis bank, तो जो बड़े काउंटर्स है उसमें देखिए बड़े दिग्गज बैंकिंग शेयरों का ही नाम सामने है, जिससे कि थोड़ा बहुत सपोर्ट मिल रहा है और उसी से bank निफ्टी में भी तेजी है। लेकिन अगर गिरने वाले शेयरों पर नजर डालेंगे तो आज आ, बिकवाली है। मेटल स्टॉक्स में सबसे ज्यादा कमजोरी आज देखने को मिल रही है। टाटा स्टील के नतीजे आ, अच्छे आए थे, लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं थोड़ी मुनाफा वसूली हावी है, पाँच परसेंट नीचे ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। उसके अलावा श्रीराम फाइनेंस में तीन परसेंट की कमजोरी, टाइटन करीब तीन परसेंट नीचे है, नेस्ले, पावर ग्रिड और अदानी एंटरप्राइजेस भी दो दो परसेंट की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं। तो ये है इस वक्त का बाजार का सेटअप। बाजार में उतार चढ़ाव भी बना हुआ है, लेकिन एक दायरे में कारोबार कर रहा है। लेकिन फिलहाल निफ्टी में इस वक्त वीकनेस बढ़ रही है। आज एक्सपायरी का भी दिन है, मंथली सीरीज की एक्सपायरी भी होगी, तो इस लिहाज से भी थोड़ा आज उतार चढ़ाव हम देख रहे हैं बाजार में। हालांकि अभी फिलहाल देखें तो एक दायरे में बाजार ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, करीब डेढ़ सौ अंक नीचे है निफ्टी इस वक्त। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले नजर डाल लेते हैं उन स्टॉक्स पर जहां पर कि कल के दिन हमने देखा कि अच्छी बाई नजर आई जो Expert ने सुझाया था। तो रुक करते हैं रिपोर्ट कार्ड का। तो कल के हिट कॉल्स पर नजर डालें तो विनय रजानी जी हमारे साथ जुड़े थे और उन्होंने इन्फो एज में बिकवाली करने की सलाह दी थी। कल का जो भाव था 5970 के पास था, वहां से देखें तो दो परसेंट का रिटर्न दिया स्टॉक ने। उसके अलावा hindalco में उन्होंने तेजी करने की सलाह दी थी, छह सौ अट्ठानवे के पास ट्रेड करने की सलाह दी थी। दो परसेंट का रिटर्न वहाँ से देखने को मिला और एसआरएफ में भी बिकवाली करने की सलाह थी यहाँ पर विनय की तरफ से और 2270 के लेवल पर सुझाया था, डेढ़ परसेंट का रिटर्न वहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। तो कल शॉर्ट साइड जो ट्रेड लिए थे वो थोड़े यहाँ पर आज परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं विनय जी की तरफ से, जो हमने कॉल्स आपको बताए थे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक बार नज़र डाल लेते हैं निफ्टी के एक्सपायरी पोल पर। हमने कुछ एक्सपर्ट्स से राय भी ली और उनसे भी ये जानने की कोशिश की कि वो एक्सपायरी कहाँ पर देख रहे हैं। तो इस वक्त ज़्यादातर जानकारों का यही मानना था कि 22,500, 22,650 ये रेंज है जिसके बीच एक्सपायरी हो सकती है, जिसके बीच बाजार इस वक्त कारोबार भी कर रहा है। और उसका बाद जो अगला लेवल नज़र आ रहा है वो 22,650 से बाईस हज़ार आठ सौ, ये लेवल हम करेक्ट कर लेंगे, बाईस हज़ार आठ सौ है वो, बाईस हज़ार छः सौ पचास से बाईस हज़ार आठ सौ के बीच एक्सपायरी एक्सपेक्ट की जा रही है, लेकिन उससे काफ़ी नीचे आ चुका है। और अब जो नी, नीचे की तरफ के जो लेवल्स हैं वो खुल चुके हैं निफ्टी के लिए और इस वक्त जो ज़्यादातर जानकार मान के चल रहे थे बाईस हज़ार छः सौ पचास से बाईस हज़ार पाँच सौ, उसी के बीच एक्सपायरी एक्सपेक्टेड है। चलिए अब ये तो रहा एक्सपायरी पोल, लेकिन हम आगे बढ़ते हैं और बाज़ार पर और आ, क्या नज़रिया बन रहा है ये समझ लेते हैं। हमारे साथ ध्वनि पटेल जुड़ चुकी हैं फिनवर्सिफाई से। Dhwani, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। बाजार पर क्या नज़रिया बन रहा है आपका? बाईस हज़ार छः सौ के भी नीचे मार्केट कारोबार कर रहा है, दिन के निचले स्तर पर हम आ चुके हैं। सीरीज के एक्सपायरी आप कहाँ पर देख रही हैं?
गुड आफ्टरनून पूजा। यहाँ पे हम सबसे पहले इंडेक्स में निफ्टी की अगर बात करते हैं तो निफ्टी में आज हमने देखा कि हमने जो ओपनिंग करी है ऊपरी स्तर से वहाँ से हम नीचे की तरफ फिसल चुके हैं। बाईस छह सौ का यहाँ पे एक अहम लेवल था जिसको हम ब्रेक कर चुके हैं और अभी फिलहाल हम उसके नीचे की तरफ ट्रेड कर रहे हैं। नेक्स्ट सपोर्ट लेवल जो यहाँ पे निफ्टी में देखने को मिल रहा है तो बाईस पाँच सौ का लेवल यहाँ पे है वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। उस उन लेवल को ब्रीच करने के बाद हम फर्दर इसके अंदर एक सेल ऑफ और देख सकते हैं। बट अभी फिलहाल के लिए अगर हम एक्सपायरी की तरफ रुख करते हैं तो वहाँ पर आ, मुझे लग रहा है कि एक रेंज बाउंड एक्सपायरी हम एक्सपेक्ट करेंगे आज, जहाँ पे ऊपर की तरफ बाईस सात सौ का लेवल हम ब्रीच नहीं करेंगे और नीचे बाईस पांच सौ जैसे कि मैंने कहा वो एक अहम सपोर्ट लेवल की तरह काम करेगा। तो यहाँ पे मेरी तरफ से इंडेक्स के अंदर ये नजरिया बनता है और उस हिसाब से हम शॉर्ट स्ट्रैंगल की मदद से इंडेक्स को यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी है जिसके अंदर आपको बाईस पांच सौ की पुट ऑप्शन जो है उसको बेचना है और बाईस सात सौ की कॉल ऑप्शन ऊपर की तरफ है उसको वहाँ पे सेल करना है। आपका जो यहाँ पे प्रीमियम लगेगा वो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड तक का लगेगा, पर आपको मुनाफा जो है यहाँ पे वो हजार रुपए तक का हो सकता है। Uh, करीब एक परसेंट का रिटर्न यहाँ पे हम एक्सपायरी ट्रेड पे जनरेट कर सकते हैं। तो निफ्टी के अंदर रेंज बाउंड कारोबार चल रहा है तो उस हिसाब से शॉर्ट स्ट्रैंगल की सहायता से आप इसको ट्रेड कर सकते हैं।
bank nifty का जहाँ तक यहाँ पे लेवल्स का सवाल है तो बैंक निफ्टी भी यहाँ पे एक रेंज बाउंड ही बनाए हुए हैं। ऊपर की तरफ अगर हम इंट्राडे चार्ट्स को पुल अप करते हैं तो ऊपर की तरफ यहाँ पे हमें 48,750 का लेवल के ऊपर यहाँ पे क्लोजिंग नहीं मिली है कैंडल्स में, 30 मिनट के कैंडल्स में, और वहाँ से ही हमने वापस एक रिवर्सल देखा। बट जो सपोर्ट लेवल इसका है वो यहाँ पे नीचे की तरफ में 48,250 के पास काफी स्ट्रॉन्ग बना हुआ है। तो अभी फिलहाल के लिए बैंक निफ्टी में मेरी अवॉइड की सलाह रहेगी, बट निफ्टी के अंदर हम शॉर्ट स्ट्रैंगल के जरिए एक्सपायरी को ट्रेड कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये है सलाह निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों पर आपको दे दी गई। बैंक निफ्टी में फिलहाल कोई ट्रेड अवॉइड करें और निफ्टी पर भी आपको राय दे दी गई है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं उन स्टॉक्स की जहां पर की ताज़ा बिकवाली देखने को मिल रही है। तो वायदा बाजार में ताज़ा बिकवाली वाले स्टॉक्स की बात करें तो आज कमज़ोर है एमसीएक्स, तीन परसेंट की गिरावट है यहाँ पर। JSW स्टील में भी दो परसेंट की गिरावट हम देख रहे हैं और मेटल स्टॉक्स में आज वीकनेस भी है। टाटा स्टील हमने शो की शुरुआत में हाईलाइट भी किया था, टॉप निफ्टी लूजर है आज का, और उसके बाद JSW स्टील में भी अब बिकवाली बढ़ती जा रही है। दीपक नाइट्राइट भी अब तीन परसेंट नीचे आ चुका है। कल नतीजे आए थे, नतीजे तो अच्छे थे, लेकिन स्टॉक में हम देखें तो रिपोर्ट्स कुछ नेगेटिव निकल कर आ रही हैं। दीपक नाइट्राइट में कुछ सेगमेंट्स इनके अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं, जिसके चलते आज हम सेलिंग प्रेशर देख रहे हैं और तीन परसेंट नीचे ये स्टॉक इस वक्त कारोबार कर रहा है। तो ये है इस वक्त के ताज़ा बिकवाली वाले स्टॉक्स। ध्वनि, MCX, JSW steel, Deepak nitrite, ये तीनों स्टॉक्स में कहीं कोई ट्रेड देख रही हैं आप शॉर्ट साइड पर?
पूजा, यहाँ पे तीनों ही स्टॉक्स के अगर हम इंट्राडे चार्ट स्ट्रक्चर की ही बात कर रहे हैं तो यहाँ पे दीपक नाइट्राइट के अंदर करंट लेवल से वापस से एक बिकवाली देखने को मिल रही है इंट्राडे चार्ट स्ट्रक्चर में, तो उसके अंदर यहाँ पे एक शॉर्ट साइड का ट्रेड बनता है। करंट लेवल से आप जून सीरीज का यहाँ पे फ्यूचर है उसको शॉर्ट कर सकते हैं। आपका नीचे की तरफ का इसके अंदर जो टारगेट रहेगा तो पोजिशनली एंटायर जून सीरीज के लिए आप 2145 और वो ब्रेक करने के बाद फर्दर 2100 तक के लेवल्स इसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल इंट्राडे चार्ट्स के अंदर और डेली चार्ट्स दोनों के अंदर स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस दिया है और सेल ऑफ इसके अंदर काफी क्लियर है। इनफैक्ट डेली चार्ट्स के अंदर इनके जो अहम मूविंग एवरेजेस है उनके नीचे भी हम फिसल चुके हैं। तो दीपक नाइट्रेट को आप करंट लेवल से शॉर्ट करें। फर्स्ट टारगेट इसका 2145 के पास रहेगा, दूसरा 2100 के पास, और इसका जो स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे मेंटेन करके चलना है तो आप डबल टू एट जीरो का यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएं।
ठीक है, तो डबल टू एट ज़ीरो का स्टॉप लॉस लगाकर दीपक नाइट्राइट में आप बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं। वीकनेस और बढ़ सकती है स्टॉक में, तो यहाँ पर आप नज़र रखिए और लेवल्स आपको बता दिए हैं। टू टू एट ज़ीरो का स्टॉप लॉस लगाइए और नीचे की तरफ अब टू वन फोर फाइव ये पहला टारगेट होगा, उसके भी नीचे फिसला तो इक्कीस सौ के लेवल्स यहाँ पर दीपक नाइट्राइट में आ सकते हैं। आ, अब बात करेंगे उन स्टॉक्स की जहाँ पर कि लॉन्ग अनवाइंडिंग है और उसमें इप्का लैब्स ये एक स्टॉक है जो कल भी फोकस में था, आज भी आज के ट्रेड में भी हम देखें तो बिकवाली है करीब दो परसेंट की और जब से नतीजा है उसके बाद हम बिकवाली हावी देख रहे हैं यहाँ पर। NMDC का शेयर भी नीचे है, करीब दो परसेंट से ज़्यादा की कमजोरी यहाँ पर भी हम देख रहे हैं और इंडिया मार्ट में भी करीब डेढ़ परसेंट नीचे आज ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। तो ये हैं इस वक्त के लॉन्ग अनवाइंडिंग वाले स्टॉक्स। ध्वनि, क्या व्यू बन रहा है आपका इप्का लैब्स पे, NMDC, इंडिया मार्ट, कहीं पर कोई ट्रेड देख रही हैं आप?
जी बिल्कुल, यहाँ पे आ, मेरे कंडीशनल ट्रेड रहेगा इसके अंदर इप्का लैब के अंदर। इप्का लैब में डेफिनेटली हमें आ, यहाँ पे एक सेल ऑफ देखने को मिल रहा है और स्टॉक यहाँ पे ऊपरी स्तर पे आ, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिखा रहा है जहाँ पे 1350 1355 के लेवल हम ऊपर की तरफ क्रॉस नहीं कर पाए हैं, तो डेफिनेटली इसके अंदर सेलिंग जो है वो यहाँ पे हावी हो सकती है। कंडीशनल ट्रेड मेरा ये रहेगा कि आज डे का लो जो यहाँ पे बनाया है इप्का लैब ने, जो यहाँ पे बारह सौ पचास का बनता है, तो 1250 के नीचे आपको इसको जून सीरीज को सेल करना है, क्योंकि वहां के बाद आपको फर्दर एक मोमेंटम ट्रेड जो है वो इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो आप 1250 के स्तर से इप्का लैब जून सीरीज को यहाँ पे सेल कर सकते हैं और आपका नीचे की तरफ जो टारगेट रहेगा वो यहाँ पे रहेगा 1200 का, और आपको जो स्टॉप लॉस मेंटेन करके यहाँ पे चलना है तो ऊपर की तरफ में 1280 का स्टॉप लॉस लगाएंगे।
हम्म, ठीक है, तो ये है सलाह इस स्टॉक पर। इप्का लैब में आप ट्रेड ले सकते हैं। इस बीच कुछ और भी स्टॉक्स पर नज़र डालें तो इन्फो एज आज भी ये नीचे है, दो परसेंट नीचे ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। कल भी हमने यहाँ पर इस, इसमें आपको बिकवाली करने की सलाह दी थी। ध्वनि, आज भी ये स्टॉक एक सौ बीस अंक नीचे और अट्ठावन सौ के नीचे अब कारोबार कर रहा है। अगर किसी ने शॉर्ट साइड ट्रेड लिया हो तो क्या अभी भी करेक्शन आप और देख रही हैं स्टॉक में, क्या स्टॉप लॉस को थोड़ा रिवाइज करना चाहिए यहाँ पर? क्या व्यू बन रहा है आपका इन्फो एज पर?
बिल्कुल, यहाँ पे इसके अंदर गिरावट जो है वो और गहरा सकती है करंट लेवल से। अगर आप जून सीरीज के यहाँ पे नंबर्स को देख रहे हैं तो आपको वापस से स्टॉक जो है वो 7310 के पास यहाँ पे 5710 के पास यहाँ पे फिसलता हुआ दिखेगा। तो 5710 के टारगेट के साथ आप इसको होल्ड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस में मेरी ट्रेल करने की सलाह रहेगी कि आप इसके अंदर वापस से जो स्टॉप लॉस है उसको रिवाइज कर लीजिए। यहाँ पे स्टॉप लॉस अब करंट लेवल से जो बनता है तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ में स्टॉक अगर 5900 का लेवल क्रॉस करता हुआ दिख रहा है तो इसके अंदर एक रिवर्सल देखने को मिलेगा, बट जब तक 5900 का लेवल हम क्रॉस नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे ये जो गिरावट है वो कंटिन्यू होती हुई दिखेगी। तो 5900 के स्टॉप लॉस के साथ आप इसको होल्ड करें।
हम्म ठीक है, तो 5900 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए और करेक्शन और गहरा सकता है अगर आपने शॉर्ट साइड ट्रेड लिया हो तो। अब 5710 ये अगले लेवल्स नज़र आ रहे हैं शेयर में, इस पर आप नज़र रखिए। इस बीच कुछ और भी स्टॉक्स में वीकनेस बढ़ रही है। मुथूट फाइनेंस में देखिए ये स्टॉक आ चुका है करीब साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा नीचे मुथूट फाइनेंस का स्टॉक इस वक्त कारोबार कर रहा है। आ, ये क्या और करेक्शन गहरा सकता है यहाँ पर ध्वनि? मुथूट फाइनेंस के चार्ट्स कैसे लग रहे हैं आपको?
जी बिल्कुल पूजा, मुथूट फाइनेंस को अभी फिलहाल के लिए फ्रेश ट्रेड के लिए मैं यहाँ पे अवॉइड करना चाहूंगी, क्योंकि अगर हम स्टॉक का डेली चार्ट स्ट्रक्चर पुल कर रहे हैं तो यहाँ पे सोलह सौ सत्तर पचहत्तर के पास यहाँ पे स्टॉक के एक सपोर्ट लेवल भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये लेवल ब्रीच करते हैं तब इसके अंदर फर्दर कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी बनती है, बट करंट लेवल से यहाँ पे कोई भी एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी शॉर्ट साइड की नहीं बनती है।
ठीक है, हम्म ओके, तो मुथूट फाइनेंस में आप आ, आ, अभी फ्रेश ट्रेड जो नज़र आ रहा है बिकवाली के साइड ही है, तो ये है नज़रिया मुथूट फाइनेंस पर ध्वनि जी का। आ, ध्वनि, एक बार मेटल स्टॉक्स पर भी आप अपनी राय दीजिए। हम JSW स्टील पर थोड़ी देर पहले बात भी कर रहे थे, टाटा स्टील को भी हाईलाइट किया, आज पूरा का पूरा मेटल पैक कमज़ोर ही नज़र आ रहा है। आ, क्या व्यू बन रहा है आपका मेटल स्टॉक्स में? क्या कहीं कोई ट्रेड लेना चाहिए जहां पर आप और ज़्यादा गिरावट देख रही हैं या फिर निचले स्तरों से कहीं बाइंग नज़र आ रही है आपको?
जी बिल्कुल, यहाँ पे ओवरऑल अगर हम मेटल पैक को ही देख रहे हैं तो स्टॉक काफी एक अच्छी रैली के बाद इसके अंदर एक करेक्शन हमें आज देखने को मिल रहा है। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस काफी सारे स्टॉक्स चार्ट स्ट्रक्चर्स जो है मेटल पैक के उनके अंदर देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे सेल साइड के लिए जो ब्रेकडाउन्स होने चाहिए वो स्ट्रक्चरल ब्रेकडाउन्स नहीं विटनेस करने को मिल रहे हैं। अभी भी इनके अंदर जो स्टॉक्स है वो अपने अहम सपोर्ट लेवल के पास ही ट्रेड कर रहे हैं। बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए अभी हमें कंफर्मेशन का वेट करना पड़ेगा और सेल अपॉर्चुनिटीज के लिए अभी फिलहाल के लिए अगर आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पे यहाँ पे कोई भी एक सेल साइड का ट्रेड लेना है तो आप टाटा स्टील को यहाँ पे देख सकते हैं। टा, टाटा स्टील की जून सीरीज को अगर हम पुल करते हैं एक सौ छियासठ रुपए के पास यहाँ पे चल रहा है प्राइस, और उन्हीं लेवल से अगर आप शॉर्ट करते हैं तो आपको नीचे की तरफ वापस यहाँ पे एक सौ साठ रुपए तक की एक सेल अपॉर्चुनिटी इसके अंदर देखने को मिलती है। स्टॉप लॉस जो आपको यहाँ पे मेंटेन करना रहेगा इसके लिए तो आप एक सौ सत्तर रुपए के स्टॉप लॉस के साथ ये सेल ट्रेड यहाँ पे टाटा स्टील के अंदर ले सकते हैं।
ओके, टाटा स्टील में सेल साइड ट्रेड 160 के नीचे, 160 का जो पहला है वो लक्ष्य दिखाई दे रहा है। अगर उसके नीचे फिसला तो बिकवाली और बढ़ सकती है। फ्यूचर्स में देखिए 5% नीचे ये स्टॉक अब आ चुका है। तो उन स्टॉक्स के बारे में बात करें जहां पर कि थोड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है और रुक करते हैं स्टॉक्स का जहां पर की तेज़ी है, तो तेज़ी वाले स्टॉक्स पर अब पहले चर्चा करेंगे। वैसे तो आज के बाजार में इन, इस तरह के स्टॉक को आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल है, आ, लेकिन एक आध स्टॉक्स जो भी फिलहाल दिखाई दे रहे हैं उसमें FNO में अगर लॉन्ग बिल्डअप वाले स्टॉक्स की बात करें तो इंडिगो यहाँ पर काफ़ी अच्छी रिकवरी आई निचले स्तरों से। सुबह जब खुला था तो थोड़ा कमज़ोर था, लेकिन अब देखिए साढ़े तीन परसेंट ऊपर आ चुका है इंडिगो का स्टॉक। और jubilant food works भी देखेंगे तो यहाँ पर भी हल्की तेज़ी है। आ, वैसे ऊपर ऊपरी स्तरों से करेक्शन यहाँ पर भी आया है jubilant food works में, लेकिन अभी भी हरे निशान में कारोबार कर रहा है। ध्वनि, इंडिगो पर पहले तो सलाह दीजिए, साढ़े तीन परसेंट ऊपर आ चुका है, आ, कोई ट्रेड नजर आ रहा है या फिर सेल ऑन राइस का चार्ट बन रहा है इंटरग्लोब एविएशन में?
डेफिनेटली यहाँ पे इंडिगो में आज जो है वो बाइंग एक्शन काफी स्ट्रांग बना हुआ है। परसेंटेज वाइज जो गेन इसके अंदर है वो काफी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। In fact long built up side पे it is one of the top stocks के जिसके अंदर ये लॉन्ग बिल्टअप हो रहा है। ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर सजेस्ट करता है कि इसके अंदर जो फर्दर बाई के ट्रेड बनते हैं तो 4185 स्पॉट लेवल क्रॉस करने के बाद इसके अंदर कोई भी एक बाई साइड का ट्रेड बनेगा, क्योंकि ऊपर में यहाँ पे ही हम ओपन हाई के साथ कल के सत्र में ओपन हुए थे और आज के दिन में भी वहीं पे एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। तो इंडिगो को अभी फिलहाल मैं अवॉइड करना चाहूंगी। जहां तक jubilant food works का सवाल है तो jubilant food works में भी अगर हम देखें इंट्राडे चार्ट्स में तो ऊपरी स्तर से यहाँ पे वापस एक प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिल रही है। स्टॉक ऊपर के जो लेवल्स यहाँ जहाँ पे ओपन हुआ था वहां से नीचे की तरफ फिसल चुका है। यहाँ पे ओवरऑल इसके अंदर भी कोई भी एक बाय साइड का ट्रेड नहीं बनता है। गिवन द मार्केट सिनेरियो यहाँ पे बाय साइड के ट्रेड काफी मुश्किल से चूज करने को रहेंगे। बाइंग एक्शन अगर यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो भारती एयरटेल का जो स्टॉक है वहां पे एक अच्छा खासा बाइंग एक्शन बना हुआ है और डेली चार्ट स्ट्रक्चर भी इसका काफी स्ट्रांग लग रहा है। तो इंडिगो और jubilant food को अवॉइड करते हुए भारती एयरटेल के आप अंदर आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं। करंट लेवल से अगर आप इसके अंदर एंटर करते हैं तो आपको स्टॉप लॉस जो मेंटेन करना रहेगा नीचे की तरफ में तो 1385 का स्टॉप लॉस लगेगा और ऊपर की तरफ आपका जो टारगेट रहता है वो 1410 का रहेगा।
ओके, तो इंडिगो और jubilant food में तो कोई ट्रेड नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन अभी ध्वनि ने भारती एयरटेल ये एक स्टॉक आइडेंटिफाई किया है, आधा परसेंट ऊपर है और यहाँ पर बाई साइड का एक लॉन्ग साइड का ट्रेड ले सकते हैं। इस बीच शॉर्ट कवरिंग वाले शेयरों पर नज़र डालें तो बाटा में काफ़ी अच्छी बाइंग आ रही है, आ, करीब दो परसेंट तीन परसेंट ऊपर अब ये स्टॉक आ चुका है। नतीजे आए थे, नतीजे भी काफ़ी अच्छे थे और उसका रिएक्शन हम देख रहे हैं। और इसके अलावा इंडस टावर्स में भी आ, एक बाइंग आ रही है और करीब करीब एक परसेंट ऊपर ये स्टॉक भी कारोबार कर रहा है। तो नहीं, इन दोनों में से कहीं पर कोई ट्रेड लेना चाहिए?
जी बिल्कुल पूजा, इंडस टावर को तो सबसे पहले मैं बता दूंगी यहाँ पे अवॉइड करें। बाटा इंडिया जो है वो स्टॉक मुझे यहाँ पे काफी अच्छा लग रहा है। बाटा इंडिया के अंदर आपको जो है वो यहाँ पे आज के सत्र में देखने को मिला है कि थर्टीन एटी फाइव का जो लेवल था उसको ब्रेकआउट करा है और वॉल्यूम्स के साथ इसके अंदर जो इंक्रीमेंट है वो काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। ओवरऑल ओपन इंटरेस्ट एडिशन भी इसके अंदर जो है कवरिंग में, शॉर्ट कवरिंग में वो अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। तो करंट लेवल से आप बाटा इंडिया के अंदर एंटर कर सकते हैं। आपको ऊपर की तरफ के जो टारगेट पोजिशनली यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं तो जून सीरीज के लिए आप इसके अंदर 1485 के टारगेट्स के लिए इसको प्ले आउट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको जो स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखना रहेगा तो नीचे की तरफ में 1405 का इसके अंदर स्टॉप लॉस बनता है। ये लेवल अगर इंट्राडे चार्ट्स पे हम ब्रीच करते हैं तो 1405 के बाद फर्दर इसके अंदर स्ट्रक्चर रिवर्सल आएगा, बट जब तक ये लेवल इंटैक्ट है तो आप इसके अंदर 1485 के टारगेट्स के लिए एंटायर जून सीरीज के लिए बने रह सकते हैं।
हम्म ठीक है, तो 1485 आ, ये अगले टारगेट नज़र आ रहे हैं बाटा में, तो यहाँ पर आप तेज़ी करके चल सकते हैं। इसके अलावा ध्वनि, आपकी तरफ से क्या ट्रेडिंग आइडियाज़ होंगे आज के लिए?
जी बिल्कुल, मेरी तरफ से यहाँ पे मार्केट को ध्यान में रखते हुए दोनों ही सेल साइड के ट्रेड्स है। सबसे पहला ट्रेड जो यहाँ पे है वो टाटा मोटर्स के अंदर बनता है। टाटा मोटर्स में अगर हम देख रहे हैं तो स्ट्रक्चर ने एक रेजिस्टेंस दिखाया है जहाँ पे ऊपर की तरफ हम 1100 का लेवल ब्रीच नहीं कर पा रहे हैं। इनफैक्ट 1050 का ही लेवल जो है वो यहाँ पे हम जून सीरीज में ब्रीच नहीं कर पाए हैं। वहां से करंट लेवल से हमें नीचे की तरफ सेल साइड के टारगेट्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं। करंट लेवल से अगर आप टाटा मोटर को सेल करते हैं तो नीचे की तरफ नौ सौ रुपए का टारगेट रखें और ऊपर की तरफ आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 953.70 पैसे का रहेगा। दूसरा स्टॉक जो यहाँ पे मेरी तरफ से है वो एलआईसी हाउसिंग का है। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस भी यहाँ पे शॉर्ट साइड का ही ट्रेड बनता है। ऊपर की तरफ 680 का रेजिस्टेंस स्टॉक ने मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स दिखाया है और वापस से अभी हम यहाँ पे 650 का लेवल भी यहाँ पे ऊपर की तरफ ब्रीच नहीं कर पा रहे हैं, तो शॉर्ट साइड का ट्रेड बनता है। नीचे आपका टारगेट है वो 620 का रहेगा, ऊपर स्टॉप लॉस है वो 645 का लेके चलना है। एक कॉशन इसके अंदर ये रहेगा क्योंकि इसका रिस्क रिवॉर्ड one is to one point five का है, तो यहाँ पे आपने टारगेट और स्टॉप लॉस का खास करके ध्यान रखें।
हम्म तो एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस बिकवाली करके चलिए 620 के लक्ष्य के लिए, और टाटा मोटर्स में भी बेचने की सलाह है आपको, और यहाँ पर भी बिकवाली आ सकती है। टारगेट और स्टॉप लॉस हम आपको बता देते हैं। तो ये दो स्टॉक्स हैं जहाँ पर कि बिकवाली का ट्रेड लिया जा सकता है। ध्वनि, बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए और तमाम स्टॉक्स पर अपनी रणनीति भी सुझाने के लिए। चलिए फिलहाल इस शो में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। नमस्कार।